नमस्कार दोस्तों, welcome to Indian Veg Zayka. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ क्रीमी Cheesy corn की रेसिपी। ज़्यादातर हम लोग Cheesy corn माइक्रोवेव में या अवन में बनाते हैं, लेकिन आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इन the pan. ये ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास अगर माइक्रो नहीं है, अवन नहीं है तो हम गैस पर बेकिंग के आइटम्स बना नहीं सकते। हम बना सकते हैं और इन्हें एंजॉय भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Cheesy corn की रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है और उस पैन में मैंने ऐड करा है पानी। जैसे ही पानी में बॉईल आना स्टार्ट हुआ, मैंने यहाँ पे दूध ऐड कर दिया है लगभग आधी कटोरी। और इसके बाद मेरे पास ये बड़े वाले कॉर्न्स थे तो मैंने इनको बॉईल होने के लिए रख दिया है। अगर आपके पास स्वीट कॉर्न्स हैं जो कि मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं वो हैं, तो आप यहाँ पे उनको डालकर उनको भी बॉईल कर सकते हैं। यहाँ पे आप दूध ज़रूर डालिएगा। दूध से क्या होता है, एक तो जब हम कॉर्न्स को बॉईल करते हैं ना तो कई बार उनकी मिठास कम हो जाती है, तो दूध से एक तो मिठास कम नहीं होगी, जो कॉर्न्स की मिठास है वो कंटिन्यू रहेगी। और दूसरा क्या है कि इसका ना जो कॉर्न का दाना है वो बहुत ही क्रीमी सा, बहुत ही ना सॉफ्ट सा हो जाएगा दूध से, तो इसलिए मैंने यहाँ पे दूध ऐड किया था। दूसरा, आप इसे प्रेशर कुक बिल्कुल भी ना करें। अगर आपने इसे प्रेशर कुकर में बॉईल कर लिया तो उससे क्या होगा कि जो दूध है ना वो फटा-फटा हो जाएगा और वो पूरे कॉर्न में चिपक जाएगा, जो कि अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे मेरे कॉर्न्स अच्छे से बॉईल हो गए हैं। मैंने इन्हें 15 से 20 मिनट बॉईल किया था ढककर, ताकि अच्छे से बॉईल हो जाएं। और आप इन्हें स्लो गैस पर बॉईल करें। तो हमारे कॉर्न्स बॉईल हो गए हैं। तो चलिए अब बना लेते हैं इसकी थोड़ी सी ग्रेवी। तो मैंने यहाँ पर पैन में डाला है थोड़ा सा ऑयल, जिसमें मैंने डाली है बारीक चॉप अनियन। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे और जैसे ही अनियन भूननी स्टार्ट हुई है, मैंने यहाँ पे डाल दिया है बारीक चॉप शिमला मिर्च और साथ में टमाटर। इन तीनों चीज़ों को मैंने बारीक चॉप कर लिया था और अब हम इन्हें अच्छे से भून लेंगे। साथ में मैंने यहाँ पे डाला है गार्लिक पाउडर। अगर आपके पास गार्लिक पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पे गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हैं या फिर आप यहाँ पे चॉप करके गार्लिक भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाली है पिज़्ज़ा पास्ता सॉस। ये ऑलमोस्ट हम सबके घरों में होती ही है। इसके साथ डाली है मैंने यहाँ पे एक चम्मच मेयोनीज़। पास्ता सॉस को हमने डबल लिया है मेयोनीज़ की क्वांटिटी में। तो आप जितनी सब्जियां यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं उस हिसाब से आप यहाँ पे क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इन दोनों चीज़ों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमारी दोनों सॉसेज हैं वो भी अच्छे से मिक्स हो जाएं और इसको एक क्रीमी सा टेक्सचर दे दें। अगेन हमने यहाँ पे मेयोनीज़ का यूज़ इसीलिए किया था ताकि जो हमारी ग्रेवी है वो भी थोड़ी सी क्रीमी क्रीमी सी बने। और ये जो हमारा लेफ्ट ओवर पानी था जिसमें हमने कॉर्न्स बॉईल करे हैं वो हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे ताकि जो हमारी सब्जियां हैं वो अच्छे से भुन जाएं और पैन में ना लगें। और आपके पास जो बचा हुआ पानी है ना, आप उससे आटा लगा सकते हैं, आप उसे दाल या सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही हमारी सारी सब्जियां अच्छे से भुन गई, इनका सारा टेक्सचर आपस में मिल गया, तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिए हैं कॉर्न्स। और देखिए कॉर्न्स कितने अच्छे से उबल गए थे, एक एक दाना कितना खिला खिला हुआ निकला है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ गार्लिक ब्रेड की सीजनिंग। आप चाहें तो यहाँ पे पिज़्ज़ा पास्ता की सीजनिंग भी डाल सकते हैं, इटालियन सीजनिंग भी डाल सकते हैं, और अगर आपके पास कोई और सीजनिंग नहीं है तो आप यहाँ पे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, जो कि आजकल हर घर में अवेलेबल होते ही हैं। तो आप ये दोनों चीज़ें यहाँ पे डाल सकते हैं। मेरे पास गार्लिक ब्रेड की सीजनिंग थी तो मैंने वो डाल दी है। साथ में डाल दिया है थोड़ा सा नमक। अभी तक हमने पूरे प्रोसेस में नमक यूज़ नहीं किया था। अब हम यहाँ पे अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक डालेंगे, क्योंकि हमारी जो सॉसेज हैं उनमें भी नमक होता है, चीज़ में भी नमक होता है, हम आगे चीज़ भी यूज़ करेंगे, तो आप यहाँ पे नमक को थोड़ा देख कर डालिएगा। अब हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अगेन थोड़ा सा पानी और डालेंगे ताकि जो हमारे कॉर्न्स हैं, मसाले हैं, वो आपस में ईज़िली मिक्स हो जाएं और अच्छे से पक जाएं। तो हमें इन्हें थोड़ा सा लिक्विडी फॉर्म में रखेंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं ना कि मैंने थोड़ा सा पानी डाला है जिससे कि जो हमारी चीज़ है वो जले ना। आप यहाँ पर जब इस बेकिंग प्रोसेस को करेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे पानी डाल दें ताकि इनमें चिपके ना। तो मैं अगेन वही पानी यूज़ कर रही हूँ जिसमें मैंने कॉर्न्स को बॉईल किया था। इसके बाद मैंने सारे कॉर्न्स को इकट्ठा कर दिया है, अच्छे से फैला दिया है और उसके ऊपर मैंने रखे हैं दो चीज़ की स्लाइसेस और साथ में ऊपर स्प्रिंकल किया है थोड़ा सा मोज़रेला चीज़। इसी के साथ मैंने यहाँ पे इसको गार्निश किया है थोड़े से हरे धनिया की पत्ती के साथ और थोड़े से मैंने चिली फ्लेक्स के साथ और अगेन गार्लिक ब्रेड की सीजनिंग के साथ मैंने इसे गार्निश करके और इसको ढककर पका लिया है जब तक कि हमारा चीज़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। और ये बिल्कुल भी नहीं लगेगा क्योंकि हमने इसके अंदर पानी ऐड किया है, तो हमारा पानी सूख जाएगा और चीज़ भी आराम से मेल्ट हो जाएगी क्योंकि हम इसे ढककर पका रहे हैं। हमारे जो कॉर्न्स हैं वो बिल्कुल भी पैन में नहीं लगेंगे और हमारा जो चीज़ी कॉर्न है ना, ये हो गया है बनकर तैयार। ज़रूरी नहीं है हर वक्त बच्चों को पिज़्ज़ा, पास्ता, गार्लिक ब्रेड यही खिलाई जाए। आप इन्हें सर्व कर सकते हैं नाचोस के साथ, चिप्स के साथ, या फिर आप ब्रेड को टोस्ट करके उसके साथ भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग डिश है। हर बार ज़रूरी नहीं है कि बच्चों को कुछ खाने का मन कर रहा है तो हम वही सब उन्हें सर्व करें। कभी-कभी कुछ डिफरेंट भी अच्छा लगता है और ये बहुत ही अमेजिंग सा है, बहुत पसंद आने वाला है बच्चों को, तो बनाइएगा ज़रूर और खिलाइएगा ज़रूर। और रेसिपी कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। और अगर आपके बच्चों को पसंद आती है, आपको पसंद आती है, तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपका एक सब्सक्राइब, एक लाइक और एक शेयर हमें बहुत बहुत मोटिवेट करता है आगे बढ़ने के लिए। और जो आप हमें अपना कीमती वक्त दे रहे हैं, हमारी वीडियोस को देख रहे हैं, उसके लिए आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। तो कल फिर मिलते हैं एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and lots of love all of you.